ओके गाइस, सो फाइनली इंतजार की घड़ी खत्म हुई और बहुत सारे लोग इस चैनल में वेट कर रहे थे कि कब से React Native का Playlist स्टार्ट होगा और एकदम ब्रांडेड कोर्स होगा। एग्जैक्टली, बहुत ही क्वालिटी कंटेंट मैं लेकर के आया हूं आपके लिए और ये Playlist पूरा का पूरा React Native का होने वाला है, जो कि आज से स्टार्ट कर रहे हैं और हर दिन आपको रात में आठ बजे वीडियो मिल रहे होंगे और एक एक घंटा का आसपास का लेक्चर आपको मिल रहा होगा। अगर आप अच्छे तरीके से पूरा शिद्दत से इस Playlist को फॉलो करते हो तो इस Playlist को फॉलो करने के बाद आप अच्छे तरीके से React Native सीख जाओगे, जिसके मदद से आप एंड्रॉयड एप्लीकेशन बना रहे होगे या फिर iOS application बना रहे होगे। मजे की बात यह है कि मैं यहाँ पे आपको एकदम जीरो से सिखाने वाला हूँ एडवांस लेवल तक। तो इस कोर्स को करने के बाद आप इजीली कहीं पे जॉब क्लिक कर सकते हो या फिर इंटर्नशिप क्लिक कर सकते हो या फिर फ्रीलांसिंग करके भी पैसा कमा सकते हो। मैं आपको गाइड करूंगा कि कैसे आपको इंटर्नशिप क्लिक करना है, कैसे जॉब क्लिक करना है, मैं सारी चीजें इस वीडियो में भी बताने वाला हूं। आपका सीखने का तरीका क्या होगा वो चीज मैं आपको बताने वाला हूं। यहाँ पे हम चीजों को स्मार्टली सीखेंगे, बोरिंग नहीं बनाएंगे लेक्चर को। यहाँ पे हम with example, real time example के साथ हम चीजों को सीख रहे होंगे और इस कोर्स में हम लोग प्रोजेक्ट्स भी करने वाले हैं। तो प्रोजेक्ट्स के साथ हम चीजों को सीखेंगे सो that कि हमें रियल जो इंडस्ट्री का एक्सपीरियंस है वो हमें थोड़ा मिले। हाँ जी, मैं अपना पूरा एक्सपीरियंस झोंक रहा हूँ आपको और यहाँ पे मैं चीज़ों को एकदम अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करने का कोशिश करूंगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए स्टार्ट करते हैं React Native को सीखना। तो सबसे पहला चीज जो हमें जानना है बेसिकली वो ये है कि what is React Native, React Native चीज क्या है। तो देखो बहुत ही साफ साफ लिखा हुआ है कि React Native एक ओपन सोर्स फ्रेमवर्क है जो कि बनाया गया है फेसबुक के द्वारा। हाँ जी बिल्कुल, और ये बनाया गया है इसलिए ताकि आप इस फ्रेमवर्क को यूज करके मोबाइल एप्लीकेशन बना पाओ। हाँ हाँ बिल्कुल, आप मोबाइल एप्लीकेशन बनाने सीखने जा रहे हो इस पूरे Playlist में। तो यहाँ पे आपको जो थोड़ा सा नॉलेज जो चाहिए React Native को सीखने के लिए, वो चाहिए जावास्क्रिप्ट और रिएक्ट। मैं आपको बता देता हूँ कि जावास्क्रिप्ट का बहुत ही फंडामेंटल नॉलेज चाहिए, और अगर React JS आपको नहीं भी आता है तो आप मेरे पे छोड़ दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आपको जावास्क्रिप्ट का फंडामेंटल सिर्फ आता है तब भी आप इस Playlist को फॉलो कर सकते हो, कोई दिक्कत कहीं पे नहीं जाएगा। मैं आपको बता देता हूँ, आप मेरे पे सारी चीज़ें छोड़ दो, मैं इस बात की गारंटी लेता हूँ। हर चीज़ को मैं यहाँ पे एकदम जीरो से समझा रहा हूँ। कहता है कि ये आपको अलाउ करता है, एक बार आप कोड लिखो और आप इसको iOS और एंड्रॉयड दोनों प्लेटफॉर्म्स पे चला सकते हो। कहने का मतलब कि एक बार आपको कोड लिखना है और आप android app भी बना दोगे और iOS app भी बना दोगे। ये मजेदार है, राइट? हाँ जी बिल्कुल। तो ये थोड़ा सा टाइम भी आपके लिए बचा रहा होगा कि अलग-अलग आपको जाकर के एंड्रॉयड के लिए कोड नहीं लिखने है, iOS के लिए कोड नहीं लिखने है।
इसीलिए इसको हम क्रॉस प्लेटफॉर्म्स ऐप भी बोलते हैं। कहता है ये कि लर्न वंस राइट एनीवेयर, एक बार आप सीखिए और कहीं पे भी लिखिए। अब आगे जो चीज़ है वो ये है कि React Native को कौन यूज़ कर रहे हैं, कौन कंपनी यूज़ कर रहे हैं React Native में अभी तक क्या-क्या एप्लीकेशन बनाए गए हैं, पहले ये तो बता दो, अदरवाइज कहीं ये ना हो कि हम React Native सीख करके आ, हम ऐसी चीज़ें सीख रहे हैं जिसको कोई यूज़ ही नहीं कर रहा है, राइट। किसी कंपनी ने इसको यूज़ नहीं करा है, कोई एप्लीकेशन आज तक बनाया नहीं गया है, हम पहला तो आ, इंसान नहीं है जो हम React Native को सीख करके एप्लीकेशन बनाने जा रहे हैं, ऐसा तो नहीं है। नहीं नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ, अब एकदम ध्यान से चीज़ों को देखोगे और चीज़ों को अच्छे तरीके से लाइक समझोगे, ओके, बिल्कुल। तो यहाँ पे थोड़ा सा आप इस साइट पे अगर जाओगे तो ये React Native का ऑफिशियल साइट ही है, आप ये तो झूठ नहीं बोलेंगे बिल्कुल। तो यहाँ पे आप जाओगे तो वो कह रहा है कि who is using React Native, तो यहाँ पे आप जाकर के देखो, कह रहा है कि मेटा यूज कर रहा है इसको, बिल्कुल। अब ये फेसबुक वालों ने बनाया है तो डेफिनेटली ये तो यूज करेंगे ही, अदरवाइज कौन विश्वास करेगा फिर इन पे, राइट। तो जो फेसबुक का एप्लीकेशन आप देख रहे हो ना, iOS या एंड्रॉइड दोनों, ये React Native में बना हुआ है। हाँ जी, सही सुना आपने। ये जो फेसबुक एड्स मैनेजर जो देख रहे हो, ये भी iOS Android दोनों एप्लीकेशन जो है वो React Native में ही है। एक और एप्लीकेशन है मेटाक्वेस्ट, या फिर आप देख सकते हो मैसेंजर, आपने फेसबुक मैसेंजर यूज करा होगा, ये भी React Native में ही बना हुआ है। चलो ये फिर अच्छी बात है। क्या सिर्फ फेसबुक ही यूज़ कर रहा है? भाई ये तो यूज़ करेगा ही नहीं, नहीं, फेसबुक के अलावा माइक्रोसॉफ्ट भी इसको यूज़ कर रहा है। ये जो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस देख रहे हो ना, iOS और android app, ये React Native में बना हुआ है, बिल्कुल। और फिर ये आप देख सकते हो कि like Microsoft Outlook, iOS, Android, फिर ये माइक्रोसॉफ्ट टीम्स, ये सारे के सारे एप्लीकेशन जो हैं, अमेजोन भी इसको यूज़ कर रहा है, अरे रे रे रे, शॉपिफाई भी इसको यूज़ कर रहा है, विक्स भी यूज़ कर रहा है इसको, और इसको बहुत सारे लोग और भी यूज़ कर रहे हैं। आप देख सकते हो फ्लिपकार्ट हो गया, ये सब बहुत सारे यहाँ पे आप देख सकते हो एकदम ब्रांडेड ब्रांडेड कंपनी है, राइट। तो यार हम पहला इंसान नहीं है जो React Native में चीज़ें लाइक बनाने जा रहे हैं। अब सोचो कि लाइक इतने सारे कंपनी जब इसको यूज़ कर रही है, इतने सारे एप्लीकेशन जब React Native में बने हुए हैं, तो React Native का डिमांड तो होगा भाई। बाकी भी जो स्टार्टअप कंपनी है, छोटी कंपनी है, जो भी हैं, वो सब भी इनके डेवलपर्स को हायर कर रहे होंगे। React Native के डेवलपर की मैं बात कर रहा हूँ। अब ये तो हो गया मेन मेन यहाँ पे जो लिखा हुआ है। मैं आपको अभी बताऊंगा कि कौन कौन कंपनी React Native डेवलपर को हायर कर रहे हैं और जॉब कैसे दे रहे हैं, मैं आपको बता रहा हूँ, जस्ट वेट। बट हाँ यार, ये तो क्लियर हो गया कि ये सारे के सारे जो हैं ये React Native को यूज कर रहे हैं। चलिए बहुत ही शानदार, वेल एक नंबर। अब अगला जो चीज़ है वो ये है कि React Native में कितने Jobs हैं और क्या एवरेज सैलरी है, कौन कौन कंपनी है जो React Native में जॉब दे रहे हैं। अदरवाइज कहीं ऐसा चीज़ ना हम सीख लें जिसका जॉब ही नहीं है मार्केट में, राइट। नहीं नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। चलो मैं ये भी दिखा देता हूँ आपको, ठीक है, बिल्कुल। सो यहाँ पे अगर आप ग्लास डोर की बात करते हो और ऐसे और भी बहुत सारे साइट हैं, अगर आप जाकर के देखोगे जो लोग लाइक जॉब वगैरह पोस्ट कर रहे हैं तो उनके पास तो डेटा है ना, बिल्कुल।
तो एवरेज सैलरी जो बता रहा है वो लाइक तीन लाख से आठ लाख ऐसे कुछ बता रहा है, बट मुझे पता है कि आ, क्या स्टोरी है इसके पीछे, पैसे कहीं और भी हैं, राइट। हाँ बहुत ज़्यादा पैसा है, ये एवरेज सैलरी है, राइट। हाँ जी बिल्कुल। मैं थोड़ा सा लाइक नीचे जाता हूँ तो यहाँ पे सारे कंपनी के नाम लिखे हुए हैं, जो लोग भी इसमें जॉब प्रोवाइड कर रहे हो और लाइक एवरेज सैलरी यहाँ पे लिखा हुआ है, है ना। आप देख लो टीसीएस जैसे कंपनी हो गए, है ना, इन्फोसिस हो गए हैं, यहाँ पे बहुत सारी कंपनी अगर आप देखोगे तो, तो यार मस्त चीज़ है कुल मिला करके। आप देखो थोड़ा सा कैपजेमिनी वगैरह भी है, है ना। तो अब थोड़ा सा थोड़ा सा नीचे जाओ एकदम अच्छे तरीके से, थोड़ा सर्च मारो, राइट। बहुत सारी कंपनी है जो कि जॉब प्रोवाइड कर रहे हैं React Native में। आ, यहाँ पे तो मल्टीपल पेजेस भी हैं, वो भाई मतलब बहुत सारी कंपनी है, तो बहुत ही सारी कंपनी, राइट, बिल्कुल। अभी मैं क्या बोल रहा हूँ कि आप थोड़ा सा जा करके लाइक जॉब सर्च करो, ठीक है। मैं ऐसा सर्च करता हूँ React Native Jobs ऐसा लाइक, ठीक है। ओ भाई यहाँ पे जाकर के मैंने ऐसे सर्च करा, ओके, आ, इस तरीके से, हाँ जी। सो, यहाँ पे मैं अपवर्क में जा सकता हूँ या फिर मैं किसी भी साइट में जा सकता हूँ, लिंक्डइन वगैरह में जाकर आप सर्च कर सकते हो। मैं यहाँ पे जाता हूँ, ओके बिल्कुल। अब यहाँ पे जाकर के थोड़ा सा आप लाइक देखो कि कितने सारे जॉब हैं यहाँ पे। सो, आप सैलरी वैलरी भी थोड़ा सा देख करके थोड़ा सा मोटिवेशन आएगा, है ना, बिल्कुल। ये देखो React Native डेवलपर, ये तीस हज़ार से चालीस हज़ार पर मंथ ऐसा कुछ है। और थोड़ा आप देखो लाइक, है ना, कि चीज़ें क्या है नहीं है। अच्छा यहाँ पे ना मैं आपको बताऊंगा थोड़ा सा कि लाइक इन जॉब्स को कैसे हम क्लिक कर सकते हैं, क्या एकदम लर्निंग पाथ होने वाला है हमारा, ठीक है। कैसे कैसे लाइक हम एकदम जॉब तक पहुंच सकते हैं, मैं वो पूरा का पूरा चीज़ आपको गाइड करने वाला हूँ। मजे की बात यही है। तो हाँ यार सीधी बात ये है कि जॉब तो बहुत है, अब आप जा करके देखो, मुझे पता है। और ऐसा नहीं है कि लाइक बहुत पुराने हैं, आप देख सकते हो लगभग हर दिन कई सारे जॉब जो हैं लिंक्डइन में हो गया या फिर नौकरी डॉट कॉम में हो गया या फिर ये इंडियन वगैरह, जहाँ पे भी आप देखो बहुत सारे जो जॉब पोर्टल वेब एप्लीकेशन है, आप जाकर के वहाँ पे देखोगे तो दुनिया भर के जॉब आते रहते हैं, इंटर्नशिप आते रहते हैं, राइट। तो मैं आपको बताऊंगा कि करेक्ट तरीका क्या होने वाला है React Native में कैरियर बनाने का। मैं थोड़ा सा आपको बताने वाला हूँ, पूरा पूरा पाथ में बताने वाला हूँ, पूरा रोड में बताने वाला हूँ, ठीक है, टेंशन ना लो। बट हाँ जॉब तो है, आपने ये बात देख लिया। अब जो अगला चीज़ है वो ये है कि क्या हार्डवेयर हमें चाहिए होगा React Native को सीखने के लिए, मतलब इस Playlist को फॉलो करने के लिए। मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपके पास नॉर्मल कंप्यूटर है तब भी आप इस Playlist को फॉलो कर सकते हो। यहाँ पे एक्सपो जैसा एक चीज़ होता है, आप लाइक अगर आपके कंप्यूटर पे एंड्रॉयड स्टूडियो वगैरह नहीं भी इंस्टॉल होता है, नहीं भी चलता है, तब भी लाइक आप एक्सपो वगैरह यूज़ करके आप अपने मोबाइल पे टेस्टिंग करोगे। कोड आप अपने कंप्यूटर पे लिखोगे, नॉर्मल कंप्यूटर जो भी होगा, I three वगैरह भी होगा तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। और जो लाइक टेस्टिंग करोगे वो अपने फ़ोन पे करोगे। अब ये चीज़ मैं आपको बताऊंगा कि लाइक कैसे करना है, ठीक है।
और नहीं तो मैं आपको बता देता हूँ कि लाइक देखो आप एंड्रॉयड एप्लीकेशन बनाने का जा रहे हो ना, तो मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ कि आपके पास लाइक देखो अभी नहीं है चलेगा, लेकिन आप एक लाइक ठीक ठाक मशीन जो है आपके पास होना चाहिए एंड्रॉयड ऐप डेवलपमेंट के लिए। और मैं ठीक ठाक मशीन की बात अगर मैं कर रहा हूँ तो मैं मान के चल रहा हूँ कि कम से कम आई फाइव, एट जी बी रैम और एस एस डी ऐसे कुछ होना चाहिए। तो अगर ये होता है और ग्राफिक्स कार्ड, राइट, अगर ये होता है तो आप बहुत ही स्मूथली एंड्रॉयड डेवलपमेंट कर सकते हो, आराम से मोबाइल ऐप डेवलपमेंट कर सकते हो, तो अच्छा रहेगा चीज़ें आपके लिए। ओके, बिल्कुल। Now the next thing is कि आपके माइंड में आ रहा होगा कि यार ये Playlist को फॉलो करने के लिए पहले से क्या चीज़ नॉलेज चाहिए। मैं आपको बोल रहा हूँ ना, बस आपको जावास्क्रिप्ट का फंडामेंटल नॉलेज है तो आप इस Playlist को आराम से फॉलो करो। मैं फिर भी कह रहा हूँ कि मैं उस Playlist में हर चीज़ को बेसिक से बताऊंगा ही। अगर आपने जावास्क्रिप्ट का जस्ट एकदम बेसिक भी कर रखा है तो आप इस Playlist को फॉलो करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और अगर React JS का थोड़ा बहुत नॉलेज है तो आपको हेल्प करेगा, अदरवाइज नहीं भी है तो मैं आपको बोल रहा हूँ कि आप प्लीज़ मेरे पे छोड़ो ना, मेरा टेंशन है वो, ठीक है, मैं कह रहा हूँ ना मेरा टेंशन है वो, मेरे पे छोड़ो। मैं आपको गारंटी देता हूँ कि अगर आपको React JS का नॉलेज नहीं भी है तब भी इस Playlist को आप फॉलो कर सकते हो, बस जावास्क्रिप्ट का फंडामेंटल नॉलेज चाहिए थोड़ा, ठीक है। तो बाकी चीज़ें आप मेरे पे छोड़ दो, टेंशन एकदम नहीं लेना है, आप इस Playlist को फॉलो करो, मजा आएगा। ओके, हाँ जी बिल्कुल। तो अब जो नेक्स्ट चीज़ है वो ये है कि क्यों आपको मोबाइल ऐप डेवलपमेंट सीखना चाहिए। तो सबसे पहला चीज़ मैं बता देता हूँ कि कंपटीशन कम है as compare to web developer. आज के टाइम पे अगर आप देखोगे ना तो हर गली हर मोहल्ले में आपको वेब डेवलपर मिलेगा। हालांकि अच्छे डेवलपर का कमी अभी भी है, आ, बस लोगों को लगता है कि हम H T M L, C S S, JavaScript जैसे तैसे सीख लिए हैं, बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं और एकदम लाइक मन वगैरह जैसे तैसे सीख करके या यूट्यूब से वीडियो देख करके लाइक किसी का प्रोजेक्ट्स का क्लोन कर लिए हैं या दिस दैट करके उनको लगता है कि हम डेवलपर बन गए, वेब डेवलपर, और लाइक अप्लाई करना स्टार्ट करते हैं। या वाकई में सच भी है कि बहुत सारे वेब डेवलपर भरे पड़े हैं, हो सकता है कि आप भी उनमें से एक हो। हाँ बिल्कुल, आप भी उनमें से एक हो। तो यार प्लीज़ थोड़ा सा आप भीड़ से अलग हो जाओ, और अगर आप वेब डेवलपमेंट में कैरियर बनाने जाओगे तो थोड़ा सा कंपटीशन तो आपको फेस करना पड़ेगा। तो आप थोड़ा सा भीड़ से अलग निकलो और अपने वेब डेवलपमेंट के नॉलेज को ही आप कन्वर्ट करो मोबाइल ऐप डेवलपमेंट में, क्योंकि वेब डेवलपमेंट सीखने के दौरान आपने H T M L, C S S, JavaScript जैसी चीज़ें आपने सीख रखा है, React जैसी ऐसी चीज़ें सीख रखा है, तो आप इस नॉलेज को यूज़ करो मोबाइल ऐप डेवलपमेंट में, मोबाइल एप्लीकेशन बनाने में। और React Native एक्चुअल में वही चीज़ है कि अगर आपको React JS या फिर H T M L, C S S, JavaScript आता है, अगर आपने वेब डेवलपमेंट कर रखा है, तो आप यहाँ पे चीज़ों को थोड़ा सा फटाफट से समझ पाओगे। लेकिन हालांकि मैं फिर से कह रहा हूँ कि अगर आपने बहुत ज़्यादा कुछ नहीं भी फोड़ रखा है, बस आपने H T M L, C S S और जावास्क्रिप्ट का बेसिक आपने अगर कर रखा है तो भी इस कोर्स को, इस Playlist को आप फॉलो कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
बस मैं कह रहा हूँ कि वेब डेवलपर से थोड़ा सा लाइक कम कंपटीशन है मोबाइल ऐप डेवलपमेंट में। अगर आपने कॉलेज में भी देखा होगा तो अगर दस लोग चीज़ें सीख रहे हैं तो उसमें से लाइक छः सात लोग वेब डेवलपमेंट ही सीख रहे होते हैं, दो तीन लोग ही होंगे आपके सर्कल में जो मोबाइल ऐप डेवलपमेंट सीख रहे होंगे। बातें समझ में आ रहा है ना मैं क्या बोल रहा हूँ? आप अपने सर्कल में भी देखो कि कितने लोगों को मोबाइल एप्लीकेशन बनाने आता है। वेब एप्लीकेशन बनाने के लिए बहुत सारे लोग मिल जाएंगे, मोबाइल एप्लीकेशन बनाने के लिए थोड़ा सा कम लोग मिलेंगे, तो कंपटीशन थोड़ा सा कम है, पैकेज थोड़ा सा हाई है। हाँ बिल्कुल, फ्रीलांसिंग भी कर सकते हो आप अच्छे तरीके से, आ, क्योंकि मैंने कहा ना कि फ्रीलांसर भी अगर आप देखो वेब डेवलपर बहुत सारे हैं, लेकिन मोबाइल ऐप डेवलपर थोड़ा कम मिलेंगे। बिगनर्स के लिए काफ़ी सही है, अगर आप बिगनर्स हो और जस्ट आपने H T M L, C S S, JavaScript वगैरह सीख रखा है तो आप कूद जाओ इस फील्ड में, React Native जैसे चीज़ों में, ठीक है, मोबाइल ऐप डेवलपमेंट में। और इसमें क्या फ़ायदा होगा आपको कि ना आप थोड़ा सा जल्दी से अपना कैरियर बना पाओगे अच्छे पैकेज के साथ। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ मैंने और नोटिस करा है कि ये मोबाइल ऐप डेवलपमेंट जैसा चीज़ जो है बहुत कम लोग इसलिए भी सीख रहे होते हैं क्योंकि सीखने तो लोग उतरते हैं बट कहीं ना कहीं बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो मैं ये कह रहा हूं कि मोबाइल ऐप डेवलपमेंट अगर आप सीखने जाते हो तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करने पड़ेंगे as compare to web development जैसी चीज़ें। बातें समझ में आ रही है मैं क्या बोल रहा हूँ? हाँ जी बिल्कुल। लेकिन यहाँ पे आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाला है क्योंकि मैं आपके साथ रहने वाला हूँ पूरे Playlist में, और कोई भी दिक्कत होता है तो आप कमेंट करोगे, उसके बाद मैं उस पर शॉर्ट वीडियो या कुछ भी बना करके अपलोड कर दूंगा, या नेक्स्ट लेक्चर में मैं उस चीज़ को कवर कर दूंगा कमेंट देख करके। बातें समझ में आ रहा है ना मैं क्या बोल रहा हूँ? हाँ जी बिल्कुल। तो मैं बस इतना कहना चाह रहा हूँ कि यहाँ पे मोबाइल ऐप डेवलपमेंट में आपको इंस्टॉलेशन से लेकर के हर चीज़ में दिक्कत आएंगे तो आपको पैसेंस रखना है, क्योंकि जिस बंदे के पास पैसेंस है वही इन सब सारी चीज़ों को सीख सकता है। पैसेंस रखना है और कोई भी दिक्कत आएगा आप टेंशन ना लो, मैं आपके साथ हूँ। हर प्रॉब्लम को हम लोग मिलके फिक्स करेंगे और मिलके सीखेंगे और अच्छे तरीके से चीज़ों को कवर करेंगे। तो चलो अब देखते हैं कि पूरा का पूरा हमारा रोड मैप क्या होने वाला है एक अच्छा जॉब लेने के लिए। तो आप देखने वाले हैं कि कैसे हम एक अच्छा जॉब ले सकते हैं, पूरा का पूरा स्टेप क्या होने वाला है, रोड मैप क्या होने वाला है। तो देखो सबसे पहले आपको ये करना है कि कोर कॉन्सेप्ट सीखना है। देखो ऐसे बहुत सारे टॉपिक्स भी हैं जिनको आप पढ़ोगे लेकिन पता चलेगा कि अगले दो तीन साल में आपने कहीं पे भी उसको यूज नहीं करा, किसी भी प्रोजेक्ट में नहीं। अब ये बात कैसे पता लगेगा कि कौन सा टॉपिक ऐसा है जिसका यूज एकदम रेयरली हो रहा होता है, तो वो हमें पता है क्योंकि हम एक्सपीरियंस पर्सन है, तो हम लोगों को पता होता है। तो मैं आपको बता दूंगा कि कौन से टॉपिक को स्किप करना है, नहीं तो आप पढ़ते रह जाओगे, बोरिंग होते रह जाओगे, बेकार में उलझते रह जाओगे, फिर इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा, इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा, फिर सीखना बंद कर दोगे। सच बात यही है। तो हम लोग यहाँ पे कोर टॉपिक पे फोकस करेंगे, कोर कॉन्सेप्ट फोकस करेंगे जो एकदम मोस्ट फ्रीक्वेंटली यूज हो रहे होंगे बिल्कुल। और देखो ऐसा नहीं है कि आपको सारी चीजें नहीं सीखना है, यार सीखना है। बात यह है कि आप कोर टॉपिक, कोर कॉन्सेप्ट को सीखो ना, फिर बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स होंगे, बहुत सारे कॉन्सेप्ट ऐसे होंगे जो किसी प्रोजेक्ट में कभी अगर आ जाता है और आपने नहीं पढ़ा है तो तुरंत से जाकर पढ़ लेना। हाँ बात यही है, बट हमें कोर कॉन्सेप्ट पे जरूर फोकस करना है, ठीक है। चीज़ों को इंटरेस्टिंग बनाना है, स्मार्टली खत्म करना है। उसके बाद हमें प्रोजेक्ट करना है और प्रोजेक्ट बना करके उसको डिप्लॉय करना है।
ये बात आपको ध्यान रखना है, प्रोजेक्ट जरूर करना है, यही वो चीज़ होगा जो आपके कैरियर में काफ़ी कारगर साबित होने वाला है। बिल्कुल आपको एक अच्छा पैकेज दिलाएगा ये प्रोजेक्ट्स आपको करना है। प्रोजेक्ट्स आइडिया मैं आपको दे दूंगा कि लाइक किस टाइप के प्रोजेक्ट करने हैं, लेकिन जस्ट वेट, आपको बस दिमाग में रखना है कि कॉन्सेप्ट सीखने के बाद हमें प्रोजेक्ट करना है। और मैं तो कुछ ऐसे पढ़ाने वाला हूँ कि हम लोग रियल प्रोजेक्ट को माइंड में रख करके ही कॉन्सेप्ट सीख रहे होंगे, तो दोनों साथ में हो रहा होगा शायद। हाँ बिल्कुल, तो ये बातें भी माइंड में रखना है, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है, इंटरव्यू क्वेश्चंस के लिए प्रिपेयर करना है। मैं आपको करवाऊंगा, टेंशन ना लो। इंटरव्यू क्वेश्चंस आप खुद से भी सर्च कर सकते हो या फिर आप खुद से भी तैयारी कर सकते हो, क्योंकि आपने कॉन्सेप्ट वगैरह प्रोजेक्ट्स वगैरह कर रखा है। मैं भी तैयारी करवाऊंगा, आप टेंशन ना लो। उसके बाद हम अप्लाई कर रहे होंगे इंटर्नशिप के लिए। अगर आप कॉलेज फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स हो और अगर आपने H T M L, C S S, JavaScript वगैरह कर रखा है, मैं कॉलेज फर्स्ट ईयर क्यों बोल रहा हूँ, मैं बस ये बोल रहा हूँ कि आप बिगनर्स हो, मान लो आपने H T M L, C S S, JavaScript वगैरह कर रखा है, आप इसको फॉलो करो, आप इसको फॉलो करो, ठीक है। और आप कॉलेज स्टूडेंट हो तो आप इंटर्नशिप के लिए अप्लाई करो। देखो डायरेक्ट जॉब के लिए जाओगे ना तो क्या आएगा ना कि वहाँ पे आ, मांगेंगे लोग एक्सपीरियंस, समझ रहे हो ना, बिल्कुल। तो आप ना पहले इंटर्नशिप अप्लाई करो, सुनो मेरी बात ध्यान से। आप जब इंटर्नशिप अप्लाई करोगे तो ऐसा इंटर्नशिप नहीं कि आपको पैसा देना पड़ रहा है। देखो मैं आपको बताऊंगा कि कहाँ से इंटर्नशिप अप्लाई करने हैं, ठीक है, वो पैसा देंगे आपको। बिल्कुल आपने रिज्यूमे बनाया होगा, प्रोजेक्ट वगैरह मेंशन करा होगा, आपके पास नॉलेज होगा, आपका टेलीफोनिक लाइक राउंड वगैरह ऐसे होंगे, टेक्निकल राउंड वगैरह, इंटरव्यू वगैरह होगा, फिर आपका सिलेक्शन होगा और फिर वो आपको पैसा देंगे। बात समझ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? हाँ बिल्कुल। तो इंटर्नशिप लेना है आपको, सो दैट कि आपको एक स्टार्ट मिल जाए और वहाँ पे इंटर्नशिप करते करते जो प्रोजेक्ट पे आप काम करोगे वो प्रोजेक्ट आप रिज्यूमे पे लगा भी सकते हो, ये पहली बात। दूसरी बात कि वो आपका एक्सपीरियंस की तरह काउंट होगा, तो जब आप जॉब के लिए अप्लाई करोगे ना तो वो काफ़ी कारगर साबित होने वाला है। हाँ जी बिल्कुल। तो ये पूरा का पूरा स्टेप्स होने वाला है। हर स्टेप्स को मैं आपको अच्छे तरीके से गाइड करूंगा कि कैसे लाइक आपको इंटर्नशिप या इंटरव्यू के लिए लाइक तैयारी करना है, कैसे आपको इंटर्नशिप कहाँ पे अप्लाई करने हैं। मैं आपको लाइक नोटिफिकेशन भी देता रहूँगा कि देखो ये इंटर्नशिप लाइक आया हुआ है तो आप इसमें जाकर के अप्लाई करो, और मैं आपको बता दूंगा कहाँ कहाँ से अप्लाई करना है, आप टेंशन ना लो, कैसे करना है ये मैं आपको गाइड करूंगा, ठीक है। मैं यहाँ पे गाइड ही तो करने वाला हूँ आपको अच्छे तरीके से। और फिर जॉब के लिए अप्लाई करने कैसे लाइक इसको क्लिक करने मैं ये भी आपको अच्छे तरीके से समझाऊंगा, बताऊंगा। तो मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ कि ये पूरी पूरी चीज़ें आपको बहुत ही अच्छे तरीके से क्लियर हो गए होंगे। ओके, सो अब आपको पूरा पूरा गेम समझ में आ गया होगा कि चीज़ों को हम किस तरीके से फॉलो करने वाले हैं। एक चीज़ बस आपको करना है, ध्यान से सुनो, मैं कह रहा हूँ आपको, बस आप मेरे को अपना पैसेंस दो और आप बस रात के आठ बजे एकदम कंसिस्टेंटली हर दिन जो यहाँ पे वीडियोस आपको मिलेंगे यूट्यूब में फ्री ऑफ कॉस्ट, आप उसको देखो और साथ साथ में चीज़ों को करते जाओ। कुछ भी दिक्कत आता है तो कमेंट करो, मैं कमेंट रीड करूंगा, अगले वीडियो में मैं उस कमेंट का रिप्लाई दूंगा। बिल्कुल। तो यहाँ पे एकदम हम लाइव क्लासेस की तरह चीज़ों को सीखने वाले, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई दिक्कत नहीं जाएगा। और मेरा टारगेट बस इतना ही है कि इस पूरे Playlist के बाद मैं आपको इस लायक बना दूं कि आप कहीं पे भी इंटर्नशिप अच्छा खासा क्लिक कर पाओ और एक अच्छा जॉब क्लिक कर पाओ या फिर फ्रीलांसिंग करके एक बढ़िया अर्निंग कर पाओ।
आपको बस एक काम करना है कि वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो और हर वीडियो को अच्छे तरीके से ध्यान से देखो और कुछ बड़ा फोड़ना है साथ में मिल करके। तो चलो आपको कमेंट करके भी बताना है कि लाइक आप कहाँ से हो और ये वीडियो आपको कैसा लगा।